हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक ज़बरदस्त इंडिकेटर्स या फिर बोल सकते हैं कि ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं, जिसको आप बोल सकते हैं कि मदर ऑफ ऑल इंडिकेटर्स, यानी जिसका इस्तेमाल आप कहीं भी कर सकते हैं, आप कोई भी मार्केट सेगमेंट्स में कर सकते हैं, आप इक्विटी में कर रहे हो, फ्यूचर्स में कर रहे हो, ऑप्शंस में कर रहे हो, इवन कमोडिटी में कर रहे हो, करेंसी में कर रहे हो, फॉरेक्स मार्केट में कर रहे हो, किसी भी मार्केट में आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है और किसी भी टाइम फ्रेम में आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो, यहाँ पे भी कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। और ये जो इंडिकेटर्स है ये आपका प्राइस एक्शन के बेसिस पे है, मतलब अगर कोई इंडिकेटर्स आपका प्राइस एक्शन के बेसिस पे है तो वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट माना जाता है। और साथ ही साथ ये क्या दिखाता है, ये आपके पास्ट के प्राइस को दिखाता है, प्रेजेंट में जो एक्शन हो रहा है प्राइस के बेसिस पे उसको रिप्रेजेंट करता है, और फ्यूचर में क्या हो सकता है वो भी ये इंडिकेटर्स बताने की कोशिश करता है। तो स्टॉक मार्केट में एकलौता ऐसा इंडिकेटर है जिसको आप सिंगल यूज कर सकते हैं, इसके साथ किसी भी और इंडिकेटर्स का इस्तेमाल करना मना है, आप नहीं कर सकते क्योंकि ये अकेला ही सब पे भारी सफिशियंट है, इसलिए इसको बोला जाता है मदर ऑफ ऑल इंडिकेटर्स। और उस स्ट्रेटजी की बात करें, वो इस इंडिकेटर की बात करें तो उसका नाम है आपका ichimoku cloud strategy, जिसको हम लोग मदर ऑफ ऑल इंडिकेटर्स बोलते हैं। अगर आप जीओटी देखे होंगे तो इसका मतलब आप बेहतर तरीके से समझ गए होंगे, और इसको आप बोल सकते हैं कि सेवियर ऑफ लॉस मेकर्स। अगर आप स्टॉक मार्केट में लॉस करते हैं तो ये आपके लिए सेवियर साबित हो सकता है, इसको आप जीओटी से भी कुछ हद तक रिलेट कर सकते हैं। तो ये आपको नाम से थोड़ा बहुत कंफ्यूजिंग या डिफिकल्ट लग रहा होगा, लेकिन कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, बहुत सिंपल है, बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे, बस आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। सेम कॉन्सेप्ट के ऊपर यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे जो कि इसको 10 मिनट 15 मिनट में खत्म कर दिए होंगे, लेकिन ये स्ट्रेटजी 10 से 15 मिनट में समझने वाला नहीं है, इसमें आपको टाइम देना पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत कुछ है beyond the market, beyond the price action, beyond the chart में यहाँ पे आपको बहुत कुछ समझना पड़ता है जो कि जनरली लोग मिस कर देते हैं। तो यहाँ पे आप इसको समझना है तो आप दो तरीके समझ सकते हैं। आप मैगी 2 मिनट में बना सकते हैं, लेकिन अगर मैं आपको बोलूं कि आप शाही पनीर मुझे 2 मिनट में बना के दो तो वो नहीं बनेगा। अगर बन भी जाएगा तो वो किस क्वालिटी का बनेगा उसका आप अंदाजा खुद ही लगा सकते हैं, इसलिए इसमें आपको टाइम देना पड़ेगा। और एक और चीज़ है, ये स्ट्रेटजी सीखते ही आपको मार्केट में कल से ही नहीं कूद जाना है। अगर आज ही टाइम बचे तो आज से ही आपको नहीं कूद जाना है, आपको इसको सबसे पहले पेपर ट्रेडिंग करना, प्रैक्टिस करना, उसके बाद आपको मार्केट में आना। आपके घर में नया कार आता है, आपको ड्राइविंग के बारे में कुछ नहीं पता, ना ही आपका ड्राइविंग लाइसेंस बना, क्या आप उस कार को लेके एनएच पे नहीं चले जाओगे? और एनएच पे जाओगे तो आपका और कार का क्या हाल होगा वो सब जानते ही हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे है। और वहाँ पे एक और चीज़ सेफ्टी रहता है कि वहाँ पे आपके सामने वाला जल्दी आपको ठोकर मारने के लिए तैयार नहीं बैठा रहेगा। लेकिन जब आप मार्केट में आओगे, आप ही जैसे लोगों को मार्केट में इंतजार किया जाता है। आप तालाब के किनारे कभी गए होंगे झील में, जहां पे आपको मगरमच्छ दिखेगा, तो मगरमच्छ क्या करता है, मुंह खोल के बैठा रहता है, जैसे ही शिकार आता है वो मुंह बंद करता है। तो ऐसे ही बड़े-बड़े ट्रेडर्स आप जैसे लोगों का इंतजार कर रहे होते हैं, जो इम्पेशेंस होते हैं, जो नया कुछ सीखते हैं और मार्केट में कूद जाते हैं और उन लोगों का वो शिकार करते हैं। यानी यहाँ पे भेड़िया आपका शिकार करने के लिए बैठे होते हैं, इसलिए आपको तैयारी के साथ सारा कुछ हथियार लेके जाना, तब आप बच सकते हैं। चलिए चार्ट पे आते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे आपको चार्ट क्लीन दिख रहा होगा। अब यहाँ पे मैं आपको ichimoku ऐड करूंगा। अब आपको चार्ट थोड़ा सा गैदरिंग लग रहा होगा, यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा। स्टार्टिंग में आपको यही चीज लगेगा कि ये बहुत डिफिकल्ट है, लेंदी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको एक एक करके सबका मतलब समझाऊंगा, फिर आपको ये जो इंडिकेटर्स है स्टॉक मार्केट में सबसे सिंपल लगेगा, सबसे पावरफुल लगेगा, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ आपको बता दिया जाता है। यहाँ पे आपको शॉर्ट टर्म से लेके लॉन्ग टर्म ट्रेंड सब कुछ बता दिया जाता है, इसलिए इसको मदर ऑफ ऑल इंडिकेटर्स कहा जाता है। जब ये आ जाता है तो यहाँ पे किसी और की जरूरत नहीं होती है। तो चलिए इसके ऊपर हम आएंगे। सबसे पहले इसके पीछे कुछ पॉइंट है, उस पॉइंट को हम समझते हैं, फिर वापस से चार्ट पे आएंगे और सारा कुछ को एक एक करके समझने की कोशिश करेंगे। वापस से बोलूंगा ये टॉपिक है एक क्लास में खत्म होने वाला नहीं है। यहाँ पे हम बेसिक के ऊपर फोकस करेंगे और फिर नेक्स्ट वीडियो में इसका एडवांस यूजेज कैसे हो सकता है उसके ऊपर हम बात करने की कोशिश करेंगे। इसलिए आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, क्वालिटी ऑलवेज नीड्स टाइम। वापस हम पीपीटी पे आ गए और यहाँ पे कुछ पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना पड़ता उस पॉइंट के ऊपर बात करना चाहेंगे। ichimoku ये आपका वर्सटाइल और एडवांस्ड इंडिकेटर है जिसका इस्तेमाल आप बहुत सारे पर्पस के लिए कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं सपोर्ट लेवल फाइंड करने के लिए और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करने के लिए। उसके साथ साथ ये आपके शॉर्ट टर्म मार्केट ट्रेंड को भी आइडेंटिफाई करके देता है। और शॉर्ट टर्म मार्केट ट्रेंड किसको चाहिए होता है? ट्रेडर्स को चाहिए होता है। मतलब इसका इस्तेमाल ट्रेडर्स भी कर सकते हैं। उसके साथ साथ ये आपको लॉन्ग टर्म मार्केट ट्रेंड को भी आइडेंटिफाई करके देता है। और लॉन्ग टर्म ट्रेंड मार्केट किसके लिए बनता है? इन्वेस्टर्स के लिए बनता है। मतलब ये आपके ट्रेडर्स के लिए भी है, इन्वेस्टर्स के लिए भी है। उसके साथ साथ ये आपको क्या प्रोवाइड करता है? ट्रेडिंग सिग्नल्स भी प्रोवाइड करता है, यानी ये आपको परफेक्ट और एग्जैक्ट एंट्री पॉइंट प्रोवाइड करता है जहां पे ट्रैप होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो तीन बार फिल्टर होता है। ये आपका खुद में फिल्टर करता है, एक बार जनरेट करता है, दोबारा उसको फिल्टर करता है और ट्रिपल लेयर फिल्ट्रेशन होता है, फिर जाके आपको यहाँ पे एक एग्जिट पॉइंट मिलता है। इसलिए इसको आपको अच्छे से सीखना पड़ेगा। उसके बाद ये आपको टारगेट भी प्रोवाइड करता है, स्टॉप लॉस भी प्रोवाइड करता है, और यही आपको स्टॉप लॉस कैसे ट्रेल कर सकते हैं ये खुद भी आपको बता देगा। उसके अलावा इसका आप इंट्राडे में इस्तेमाल कर सकते हैं, बीटीएसटी में इस्तेमाल कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी हर एक ट्रेडर्स के लिए जरूरी है। मैं आपको सिंपल शब्दों में बोलूंगा, एक शब्दों में, अगर आप स्टॉक मार्केट में एक्टिव हैं तो आपको ये जो इंडिकेटर्स है ichimoku, इसके बारे में आपको जानना आना चाहिए और आपको सटीक इंफॉर्मेशन चाहिए, आधा अधूरा इंफॉर्मेशन से काम नहीं चलेगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो ichimoku आपका एक यूनिवर्सल इंडिकेटर है जिसका इस्तेमाल आप इक्विटी मार्केट में कर सकते हैं, फ्यूचर्स में कर सकते हैं, ऑप्शंस में कर सकते हैं और इवन आप कमोडिटी मार्केट में भी कर सकते हैं, यानी गोल्ड, सिल्वर, क्रूड ऑयल में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप करेंसी यानी फॉरेक्स मार्केट में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया, it can be use in all time frame, यानी सारे टाइम फ्रेम में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप वन मिनट से लेके वन वीक तक के टाइम फ्रेम में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, कुछ भी नहीं है, जहां चाहो उसका इस्तेमाल करो। लेकिन इस्तेमाल करने से पहले पेपर ट्रेडिंग कर लेना, खुद से इसको एक्सपीरियंस कर लेना, खुद से इसको यूटिलाइज कर लेना। खुद में जब कॉन्फिडेंस आ जाए फिर आप इसका इस्तेमाल करना। यानी आप समझ लीजिए कि स्टॉक मार्केट में भेड़िया बैठे हुए हैं, आपके पास हथियार जब तक सुटेबल नहीं होना चाहिए तब तक आप स्टॉक मार्केट में एंट्री नहीं कर सकते। स्टॉक मार्केट में आप प्लास्टिक का डंडा लेके एंट्री नहीं कर सकते, क्योंकि वहां पे भेड़िया के लिए वो काम का चीज़ नहीं है, वो आसानी से उसको तोड़ के आपका शिकार कर लेगा। तो जब तक आपके पास सटीक हथियार ना आ जाए जिससे आप भेड़िया का शिकार कर सकते हो, वो इन्फॉर्मेशन ना आ जाए, उस तरह का ज्ञान ना आ जाए, तब तक आप स्टॉक मार्केट में एंट्री ना करो, क्योंकि वहां पे भेड़िया बैठे हुए हैं जो आपको पैसा को खाने के लिए तैयार हैं। ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखना है। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और वहां पे हम ichimoku इंडिकेटर्स को और डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आते हैं और वापस से हम ichimoku इंडिकेटर्स को यूज करते हैं, उसको इनेबल करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको ichimoku इंडिकेटर्स वापस से ऐड हो गया। यहाँ पे हम इसके सेटिंग्स पे चलते हैं। तो यहाँ पे आपको सेटिंग्स में दिख रहा होगा कन्वर्जन लाइन है ग्रीन वाला, बेस लाइन है आपको पिंक वाला, लैगिंग स्पैन है ब्लू वाला, लीडिंग स्पैन है, लीडिंग स्पैन भी है, प्लॉट बैकग्राउंड, यानी यहाँ पे आपका लैगिंग लीडिंग इंडिकेटर सारा मिला के बना और ये आपका प्राइस एक्शन के बेसिस पे, इसलिए ये इंडिकेटर्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और इसका एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा हाई रहता है। यहाँ पे सबसे पहले हम कन्वर्जन लाइन और बेस लाइन को समझते हैं। सारे लाइन को यहाँ पे हम डिसेबल कर देते हैं, सिर्फ आपको कन्वर्जन लाइन और बेस लाइन दिखेगा। हम एक एक करके इन सब के ऊपर भी आएंगे, सारों को एक साथ समझेंगे तो दिमाग में खिचड़ी पक जाएगा, इसलिए हम एक एक करके इन सबको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम ichimoku इंडिकेटर्स में से सिर्फ दो पैरामीटर्स को यहाँ पे हमने लिया, बाकी सारे को हमने डिसेबल कर दिया ताकि आपको धीरे-धीरे करके क्लैरिटी से आपको समझ में आ जाए। और ये दो इंडिकेटर्स को, इस दो पोर्शन को हमने क्यों लिया, क्योंकि यही दो पॉइंट है जिसके बेसिस पे आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर सकते हैं, यानी इंट्राडे ट्रेडिंग अगर आपको करना है तो ये दो इंडिकेटर्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होगा, आपको इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। बाकी सबके ऊपर हम किसके लिए जाएंगे, एक्यूरेसी के लिए जाएंगे और कंफर्मेशन चेक के लिए उन सब के ऊपर जाएंगे। तो यहाँ पे आपका इस्तेमाल इसको कैसे कर सकते हैं, अब इसका इस्तेमाल भी आप दो तीन तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले दोनों है क्या उसको यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। ये जो ग्रीन कलर का लाइन है ये क्या है आपका प्रीवियस नाइन डेज का जो भी प्राइस एक्शन हुआ है उसका high plus low divided by two.
ये आपका ग्रीन दिखाता है, ये जो आपका पिंक है या फिर रेड जो भी आप बोल सकते हो, ये क्या दिखाता है, ये आपका प्रीवियस 26 डे के high plus low divided by two. बहुत सारे लोग इसको आप 26 डे मूविंग एवरेज बोल देते हैं, इसको 9 डेज मूविंग एवरेज बोल देते हैं। आप यहाँ पे 9 डेज मूविंग एवरेज का इंडिकेटर्स यूज करके देख लो, 26 डे का भी मूविंग एवरेज यूज करके देख लो, आपको प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस लग जाएगा। इसलिए यहाँ पे आपको सही तरीके से समझ में आना भी जरूरी है। ये है क्या, प्रीवियस 26 डेज का जो भी प्राइस है उसका high plus low divided by 2 और ये 9 डेज का high plus low divided by 2, तो ये लाइन बन गया और ये वाला आपका लाइन बन गया। अब दोनों, तो यहाँ पे आपने इन दोनों लाइन के कॉन्सेप्ट को समझ लिया। अब हम समझते हैं कि इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग डिसीजंस कैसे लेंगे, ये कैसे हमें एंट्री पॉइंट बताएगा, स्टॉप लॉस बताएगा, टारगेट प्राइस बताएगा, सब कुछ बताएगा। उससे पहले एक चीज बताना चाहूंगा, ये जो लाइन है ये आपको क्या बताता है, ये आपका बताएगा एंट्री पॉइंट, यानी कहाँ पे एंट्री लेना, उसके साथ स्टॉप लॉस क्या होगा वो भी बताएगा, उसके साथ साथ हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा यानी कहाँ पे प्रॉफिट बुक करना वो भी बताएगा। लाइन का क्या मतलब है, ये आपका 9 डेज है तो ये प्राइस के बेसिस पे बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, यानी 9 डेज वाला जो लाइन है, ग्रीन लाइन है, वो प्राइस को लेके बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है। और ये जो पिंक लाइन है या फिर रेड जो भी आप बोल सकते हो कलर, वो आपको प्राइस को लेके बहुत कम रिएक्टिव होता है। और उसके साथ साथ ये आपको ये भी बताएगा कि कहाँ पे आपका सपोर्ट है और कहाँ पे रेसिस्टेंस है, उसको हम आर से डिनोट कर दिए। यानी एक सिंपल लाइन आपको 4-5 चीज बता रहा है, एंट्री पॉइंट, टारगेट कहाँ पे बुक करना है, स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना, कहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल होगा। चलिए इसके डिफरेंट रोल को समझ लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ये जो लाइन है, जैसे ही प्राइस इस लाइन के नीचे आता है तो ये लाइन आपको क्या बन जाता है, ये लाइन आपका बन जाता है रेसिस्टेंस लाइन। अगर प्राइस आपका इस लाइन के नीचे ट्रेड कर रहा हो तो ये लाइन आपको एक्ट करेगा एज ए रेजिस्टेंस। अगर प्राइस इस लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहा हो तो ये जो लाइन है ये आपका क्या करेगा, ये लाइन आपको एज अ सपोर्ट वर्क करता हुआ दिखेगा। यानी यहाँ पे आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करने की जरूरत भी नहीं है, बस देखना है प्राइस ये जो लाइन है इस लाइन के ऊपर है तो सपोर्ट, इस लाइन के नीचे है तो ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। जैसे देख सकते हैं प्राइस इस लाइन के नीचे ब्रेक करके नीचे आया, जब तक ब्रेक नहीं किया तब तक ये सपोर्ट बना हुआ था, जैसे ब्रेक किया ये आपका रेजिस्टेंस बन गया। और ऊपर में देखिए जैसे इसको ब्रेक किया प्राइस आपका वापस से सपोर्ट लेवल बन गया। तो इसका डिफरेंट रोल है, वो डिफरेंट रोल को हम समझने की कोशिश करेंगे और धीरे धीरे समझेंगे। यहाँ पे आप देख ही सकते हैं प्राइस जैसे इसको ब्रेक करके नीचे आया, ये देखिए ये यहाँ पे एक परफेक्ट रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। यहाँ पे कैंडल ब्रेक करने की कोशिश किया लेकिन कैंडल में यहाँ पे हमें स्ट्रेंथ नहीं दिखा है। उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way नीचे आ गया, फिर यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया है। तो एक और चीज समझ सकते हैं, जैसे ये लाइन फ्लैट होता है ऊपर या नीचे कहीं पे भी, तो ये आपका इमीडिएट रेजिस्टेंस और सपोर्ट के रूप में काम करने लगता है। अगर ऊपर नीचे जा रहा है तो उतना एक्टिवली सपोर्ट रेजिस्टेंस काम नहीं करता, लेकिन जैसे ये फ्लैट बन जाता है तो उस टाइम पे समझ लीजिए कि ये पर्पस के लिए आ गया, यानी आइदर ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या फिर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। अगर प्राइस इसको ब्रेक किया है तो बड़ा मोमेंटम आ सकता है। जैसे यहाँ पे भी देख सकते हैं लाइन फ्लैट हुआ है, इसको ब्रेक किया, अपसाइड की तरफ बिग मोमेंटम आया है। यहाँ पे देखिए लाइन फ्लैट हुआ, इसको ब्रेक किया, नीचे साइड की तरफ बिग मोमेंटम आया है। यानी इस तरीके से आप ये सपोर्ट रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख सकता है। अब इसके बेसिस पे हम एंट्री टारगेट स्टॉप लॉस कैसे डिफाइन करेंगे। अब यहाँ पे आपको दो लाइन दिख रहा होगा, ग्रीन और पिंक। कलर को आप देख सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आपको कलर लग रहा है वो बोल सकते हैं। अगर ये ग्रीन लाइन इस पिंक लाइन को क्रॉस करके ऊपर निकलता है, जैसे यहाँ पे निकला है, और उसके बाद कैंडल अगर इसके ऊपर आता है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई करेंगे। यानी ये जो लाइन है वो हमें क्या बता रहा है, हमें एंट्री पॉइंट भी दे रहा है। अब यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा, जैसे ही कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग देगा, अगला कैंडल इसके ऊपर ओपन होते ही हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना एंट्री पॉइंट बना लेंगे, यानी यहाँ पे हम परफेक्ट बाई करेंगे। और जैसे प्राइस इसके ऊपर गया, ये आपका क्या काम करेगा, ये आपका बन जाएगा सपोर्ट लेवल। और जो सपोर्ट लेवल बनता है उससे थोड़ा नीचे हम क्या रखते हैं, अपना स्टॉप लॉस। तो इससे थोड़ा नीचे हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे और स्टॉप लॉस इसके साथ साथ हम ट्रेल करते चलेंगे। यहाँ पे हमने बाई किया, यहाँ पे इसको ब्रेक किया, मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो गया, यानी यहाँ पे मुझे अल्टीमेटली अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। तो इस तरीके से आप इस लाइन के डिफरेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे देखिए प्राइस नीचे आता है और ग्रीन लाइन इस पिंक लाइन को ब्रेक करके नीचे आता है, आपको क्या करना, सेल करना है। देखिए यहाँ पे नीचे आया और ये कैंडल इसके नीचे ओपन हुआ, अगला कैंडल पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। तो इस तरीके से आप कहाँ पे बाय कहाँ पे सेल कर सकते हो वो एकदम क्लियर है। तो यहाँ पे कोई हार्ड कॉन्सेप्ट था, सिंपल था। इससे सिंपल आपका क्या होगा, ग्रीन लाइन इसको क्रॉस करके ऊपर जा रहा बाई करो, और ग्रीन लाइन इसको ब्रेक करके नीचे जा रहा सेल करो। कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे हम बाकी लोगों को जो हमने साइड किया था उनको भी यहाँ पे लाना चाहेंगे और उन सबको भी यहाँ पे हम अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। चलिए उनको भी यहाँ पे हम लाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हम lagging span, leading span, leading span B, plot background, इन सबको ऐड करते हैं और इन सबको समझते हैं एक साथ, फिर आपको और ज़्यादा क्लैरिटी से समझ में आएगा। तो यहाँ पे हमने सबको ऐड कर दिया। यहाँ पे आपको वॉयलेट लाइन दिख रहा होगा, ये आपका लैगिंग स्पैन है। सबसे लास्ट में हम इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे क्लाउड के ऊपर बात कर लेते हैं, क्योंकि ये जो इंडिकेटर है ये आपका क्लाउड बेस्ड इंडिकेटर है। कंप्यूटर वाला क्लाउड मत समझ जाना, इसका एक अलग क्लाउड है जो कि यहाँ पे आपको ग्रीन और रेड कलर में फॉर्म होता हुआ दिखता है। तो इसका क्या मतलब है, अगर हम इस क्लाउड के ऊपर बात करें तो यहाँ पे आपको जो ग्रीन और रेड कलर का क्लाउड दिख रहा है, हम इसके ऊपर बात कर रहे हैं। ये आपके मार्केट को सेंटिमेंट को बताता है, यानी लॉन्ग टर्म में मार्केट का कैसा सेंटिमेंट है इसके ऊपर बात करता है। इसको हम वीकली चार्ट में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मंथली चार्ट में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना लंबा टाइम फ्रेम इस्तेमाल करेंगे उतना ज़्यादा समय के लिए बताएगा कि मार्केट का सेंटिमेंट कैसा है। तो यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल डेली में कर रहे हैं, तो ये आपको बताता है कि मार्केट का सेंटिमेंट अभी जो फिलहाल चल रहा है वो कैसा है। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, इस दो इंडिकेटर के बेसिस पे पोजीशंस लेना बताया था, यानी इंडिकेटर के ऊपर निकलते ही यहाँ पे आपको बाई करने को बोला था। लेकिन यहाँ पे एक और लेयर ऑफ फिल्ट्रेशन आया, क्या आया, क्लाउड के ऊपर प्राइस जाएगा तब हमें बाई करना है। यहाँ पे देखिए क्लाउड एकदम पतला हो गया, क्लाउड का जो चौड़ाई है वो बहुत कम हो गया। और क्लाउड कब ब्रेक होगा, जब इसका चौड़ाई कम हो गया तब आप समझ सकते हैं क्लाउड ब्रेक होगा। यानी क्लाउड आपको ट्रैप से भी बचा सकता है, लिमिटेड अपसाइड या डाउनसाइड मूव को आपको प्रिडिक्ट करने में हेल्प करेगा। कैसे, वो मैं आगे समझाएंगे। सबसे पहले देखिए क्लाउड को ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हमारा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बनेगा। पहले कहाँ बनता, यहाँ पे बनता, लेकिन अब यहाँ पे हमारा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बनेगा और ये सेफ एंट्री पॉइंट है, ये एक्स्ट्रा फिल्ट्रेशन लगाया हुआ एंट्री पॉइंट है। उसके बाद देखिए प्राइस ऑल the way ऊपर की तरफ गया। एक और यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट आपका अप ट्रेंड में है, लेकिन क्लाउड का जो चौड़ाई है, क्लाउड का जो विड्थ है वो बहुत ज़्यादा है। मतलब ये दिखा रहा है कि मार्केट क्लाउड के बाहर नहीं निकल पाएगा क्योंकि क्लाउड का चौड़ाई ज़्यादा है। क्लाउड का चौड़ाई कम होगा तभी मार्केट इसको ब्रेक कर पाएगा। मतलब अपसाइड मोमेंटम तो है, लेकिन ये लिमिटेड अपसाइड मोमेंटम है। कभी भी मार्केट नीचे आएगा, उसके बाद देखिए मार्केट आपका नीचे आया ही आया है। मतलब ये आपका ट्रैप जाल बिछाया गया था, ये आपका क्या था, ट्रैप था। ये यहाँ पे मगरमच्छ अपना मुंह खोले हुए बैठे थे और जो लोग इस इंडिकेटर का इस्तेमाल नहीं करना चाहते थे वो क्या होंगे, इस ट्रैप में फंस गए होंगे, बाई किए होंगे, प्राइस नीचे आया, आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा, बहुत सारे लोग यहाँ पे नुकसान किए होंगे। अल्टीमेटली ब्रेकआउट यहाँ पे दिया, देखिए चौड़ाई कम हुआ है, आपका प्राइस ऊपर की तरफ निकला। यहाँ पे देख लीजिए चौड़ाई बहुत ज़्यादा था, जैसे आप देखिए चौड़ाई बहुत ज़्यादा, मतलब प्राइस इस क्लाउड को ब्रेक करके नीचे नहीं आएगा, आप मान के चल सकते हैं। मैक्सिमम थोड़ा बहुत लिमिटेड अपसाइड या डाउनसाइड मूव दिखा सकता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं क्लाउड का चौड़ाई यानी विड्थ जो है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे प्राइस जल्दी इसको ब्रेक नहीं कर पाएगा जब तक क्लाउड का चौड़ाई छोटा नहीं होगा। यहाँ पे देखिए प्राइस इसको ब्रेक करने की कोशिश किया, अल्टीमेटली ब्रेक नहीं कर पाया। उसके बाद इसके लिए इस तरह का कैंडलस्टिक चाहिए। अब अगर क्लाउड चौड़ा है तो उस हिसाब से कैंडलस्टिक भी चाहिए। देखिए इस साइज का कैंडलस्टिक बना है तब जाके क्लाउड को ब्रेक कर पाया है। तो ये एक्सेप्शनल कैंडलस्टिक होता है जो कि जल्दी फॉर्म नहीं होता। अगर इस तरह कैंडलस्टिक बन जाता है उसके बाद फॉलो बाइंग आता है तो फिर क्लाउड ब्रेक हो सकते हैं। क्लाउड ब्रेक करने के लिए हमें इस तरह का कैंडलस्टिक चाहिए होगा जो कि बहुत कम देखने को मिलता है। और इस तरह कैंडलस्टिक आया तो फिर आप मान के चल सकते हैं क्लाउड ब्रेक होगा। तो ये आपको जो ट्रैप है, जो छोटा मोटा अपसाइड मूव आता है या फिर शॉर्ट कवरिंग आता है, उससे ही आपको बहुत हद तक प्रोटेक्ट करके दे देगा। तो इसमें देख सकते हैं कितना एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस दो लाइन के बेसिस पे यहाँ पे हम अपना पेन ले लेते हैं। इस दो लाइन के बेसिस पे क्या करते हैं, यहीं पे हम एंट्री लेते हैं। लेकिन हमें एंट्री कब लेना था, जब प्राइस क्लाउड के नीचे आ जाए तब एंट्री लेना था। यहाँ पे देखिए क्लाउड के नीचे आया, हम एंट्री लेते हैं, उसके बाद प्राइस आपका बहुत नीचे की तरफ गया है। तो इस तरीके से क्लाउड आपको एक एक्स्ट्रा फिल्ट्रेशन लगा के देता है कि आपको कब एंट्री लेना है, कब एंट्री नहीं लेना, कब प्राइस में ब्रेकआउट है या फिर कब यहाँ पे हमें फॉल्स ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, वो सब भी यहाँ पे आपको ये एकदम फिल्टर करके देख सक देता है। यहाँ पे और भी देख सकते हैं, यहाँ पे आज का ही मूवमेंट देख लीजिए एसबीआई का। यहाँ पे क्लाउड का लेंथ छोटा हो गया, यानी चौड़ाई थोड़ा सा छोटा हो गया, लेकिन फिर भी इसको ब्रेक नहीं कर पाया। यानी ब्रेक करने के लिए आइडियल कंडीशन था, लेकिन इसको ब्रेक नहीं कर पाया, मतलब strong rejection from the bottom है, यानी बायर्स यहाँ पे ज्यादा एक्टिव हैं। इसलिए क्या हुआ, ये आपको ट्रैप से बचाया। यहाँ पे आपको सेल कब करना था, यहाँ पे देखिए ये दो लाइन है आपका, ग्रीन लाइन पिंक लाइन को ब्रेक करके नीचे आ गया और प्राइस भी नीचे आ गया। यहाँ इसके बेसिस पे क्या कर देते हम सेल कर देते, लेकिन क्लाउड हमें क्या बता रहा है कि अभी रुको, अभी सेल नहीं करना, हमें कंफर्मेशन नहीं मिला, हमें यहाँ पे सेफ्टी नहीं दिख रहा है। यानी जब प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे जाता तब सेल करना। यहाँ पे देखिए आपको सेल करने से बचाया, प्राइस आपका देख सकते हैं कहाँ से आ गया, 480 के लेवल से ऑल द वे आपका 490 के करीब आ गया, यानी ऑल द वे आपका 2% से अपसाइड मूव दिखा दिया है। और जो लोग का स्टॉप लॉस छोटा होता वो यहाँ पे हिट हो जाता। यानी यहाँ पे आज ही के दिन में जो ट्रैप हो सकते थे वो ट्रैप से हमें कौन बचा लिया, हमें ichimoku इंडिकेटर्स ट्रैप से बचा लिया। इसलिए इसको मदर ऑफ ऑल इंडिकेटर्स कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत बार आपको सेव करता है इस तरह के ट्रैप से। मैंने बोला था कि ये आपका फ्यूचर प्राइस भी इंडिकेट करता है। अब यहाँ पे देखिए इसके बाद दिखा रहा है कि प्राइस आपका ऊपर की तरफ निकल सकता है, लेवल आपका 490 के अंदर। ये जो है ये आपका फ्यूचर लेवल को इंडिकेट करता है, यानी ये आपका सपोर्ट लाइन है और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे इस लेवल तक जाता हुआ दिख सकता है। और ये जो लेवल आपका 500 करीब, यानी अगले वीक आप उम्मीद कर सकते हैं कि आपको प्राइस 500 के लेवल तक जाता हुआ दिख सकता है। इसलिए इसमें हमें किसी और इंडिकेटर का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं होती है। ये आपका यहाँ पे सपोर्ट बता रहा, साथ ही साथ फ्यूचर में क्या प्राइस हो सकता है वो भी हमें बता रहा है। तो यहाँ पे अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं, बाइंग या फिर सेलिंग भी करते हो, तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि इसका जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक रह सकता है। उसके बेसिस पे आप चाहो तो राइटिंग भी कर सकते हो या फिर ऑप्शंस बाइंग करना, तो आप एक रेंज भी डिसाइड कर सकते हो कि हमें किस रेंज के बीच में ऑप्शंस बाइंग करना है। तो ये बहुत हद तक आपको एक सेफ्टी प्रोवाइड करता है। इस तरह का सेफ्टी आपको कोई और इंडिकेटर नहीं देगा। तो इसमें और भी बहुत कुछ हमें सीखना है, इसका इस्तेमाल ट्रेडिंग में और कैसे कर सकते हैं और इसमें हम एडवांस लेवल पे कैसे सीख सकते हैं, आपको इन सब के बारे में एक ओवरऑल आइडिया मिल गया होगा। एक चीज छूट गया जिसको मैं इसी वीडियो में इंट्रोड्यूस कर देना चाहूंगा, ये है, ये आपका है लैगिंग इंडिकेटर।
इसका क्या काम रहता है? ये भी आपको एक फिल्टर प्रोवाइड करके देता है। अगर प्राइस इसके ऊपर है तो ये हमें बताता है कि मार्केट में क्या है, मार्केट में बुलिश मोमेंटम है। लेकिन अगर प्राइस आपका इस लाइन के नीचे है तो ये हमें बताता है कि मार्केट में क्या है, मार्केट में आपका बेयरिश मोमेंटम है, यानी यहाँ पे आपको सेल साइड की तरफ जाना है। यहाँ पे देखिए प्राइस इसके ऊपर है, उसके बाद बाई साइड की तरफ जा सकते थे, प्राइस और ऊपर की तरफ निकला था। अब यहाँ पे देखिए ये ऊपर है, प्राइस नीचे है, मतलब थोड़ा बहुत प्राइस ऊपर आया है, लेकिन ये क्या था, ट्रैप था। ये भी हमें थोड़ा बहुत ट्रैप से बचा रहा है क्योंकि प्राइस इसके ऊपर नहीं निकल पाया। यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर है लेकिन इसके ऊपर नहीं निकल पाया, इसके ऊपर नहीं निकल पाया, मतलब हमें बाई नहीं करना है। तो यहाँ पे मल्टीपल लेवल ऑफ फिल्ट्रेशन है। पहला फिल्टर आपको ये दोनों कैंडल करके दे रहा है, ये दोनों लाइन करके दे रहा है, उसके बाद आपको क्लाउड है वो करके दे रहा है, उसके बाद आपको इसको हम एल एस बोल सकते हैं यानी लैगिंग इंडिकेटर, ये भी हमें एक लेवल का फिल्टर प्रोवाइड करके दे रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल फिल्ट्रेशन हो रहा है, उसके साथ साथ पास्ट का है ही, प्रेजेंट में क्या हो रहा है वो भी हमें बता रहा है, और साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्यूचर में क्या हो सकता है वो भी हमें बताने की कोशिश कर रहा है। और इसको आप अलग-अलग टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए कितना ज़बरदस्त इंडिकेटर है। तो इसको एक वीडियो में खत्म कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए हम इसके ऊपर दूसरा वीडियो लेके आएंगे जिसमें हम इसका और एडवांस कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं ऑप्शंस बाइंग में, ऑप्शंस सेलिंग में, फ्यूचर्स में, लॉन्ग टर्म डिलीवरी के लिए, इंट्राडे के लिए, उन सब के ऊपर हम डिटेल से एक एक करके बात करेंगे। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा, और इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट हो या कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपका प्रॉपर आंसर किया जाएगा। उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, क्योंकि इस तरह के कॉन्सेप्ट खोजने में थोड़ा सा मेहनत लगता है, और अगर आप हमें अप्रिशिएट करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। सो वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।